अब यहाँ पर हम लोग जापानीज टेक्निक के बारे में स्टडी करेंगे। ये बेसिकली मल्टीप्लिकेशन के लिए ट्रिक होती है। तो यहाँ पर हम लोग दो मल्टीप्लिकेशन करेंगे, दो डिजिट्स का, यहाँ पर 25 एंड 22। तो यहाँ पर 25 है तो 25 में फर्स्ट जो डिजिट है वो है 2, तो 2 लाइंस ड्रॉ करेंगे। उसके बाद दूसरा डिजिट है 5, तो थोड़ा सा डिस्टेंस यहाँ पर छोड़ के फिर 5 लाइंस ड्रॉ करेंगे, राइट, इस तरीके से। फिर दूसरा जो डिजिट है वो है 22, तो पहला है 2, तो इनको इंटरसेक्ट करती हुई दो और लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ पर इस तरीके से। और फिर दूसरा भी ये 2 ही है, तो थोड़ा सा गैप रख के फिर दो और लाइन यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। तो हमें बहुत सारे इंटरसेक्शन पॉइंट मिले। अब राइट हैंड साइड से हमें स्टार्ट करना है और इंटरसेक्शन पॉइंट को काउंट करना है। जैसे कि इस सर्कल में टोटल 12 इंटरसेक्शन पॉइंट है, सॉरी यहाँ पर 10 इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो यहाँ पर पहले 0 लिख लेना है और 1 जाएगा कैरी में। यहाँ पर दूसरे जो मिड पर पोर्शन है उसमें इंटरसेक्शन पॉइंट काउंट करने दोनों सर्कल्स में, तो पहला सर्कल में 4 इंटरसेक्शन पॉइंट है और दूसरे सर्कल में यहाँ पर टोटल 10 इंटरसेक्शन पॉइंट है। तो यहाँ पर फिर से हम लोग 0 लिखेंगे, right, ten plus four fourteen हो जाएगा और 4 और 1 जाएगा कैरी में। उसके बाद जो लास्ट वाला सर्कल है उसमें टोटल 4 इंटरसेक्शन पॉइंट है, राइट। तो इस तरीके से हम लोग लिख लेंगे और फिर ऐड कर देंगे, तो एडिशन में यहाँ पर 0 5 5 आंसर मिलेगा। तो इस तरीके से हम लोग मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं।